आप सभी को मेरा परणाम, हर्बल रेमिडी जे नेचर्स टेजर में आपका स्वागत है, आज बात करेंगे इंडियन कोरल ट्री के फरहद या इरिथिना इंडिका, फेबेसी कुल का ये प्लांट है, बहुती सुन्दर रेड कलर के इसके फ्लावर्स आप देख रहे होंगे, इसके फ्लावर्स से नेचरल डाई भी मनाई जाती है, इस प्लांट का छाल, इसके पत्र, इसके फूल, सभी औस्दिय गुणों में इस्तमाल होते हैं, और इसके स्टेम के ऊपर थौन भी पाया जाते हैं, जैसा कि आप देख रहे होंगे, इस प्लांट के अंदर विभिन इराइथरीन पाया जाता है, जो कि स्ट्राइचिनिन नामक एक नक्समोमिका में पाया जाने वाले घटक का एंटिडॉट होता है, स्ट्राइचिनिन कुछला के अंदर पाया जाता है, जो कि नर्वस सिस्टम से सम्मंदित विमारियों के लिए माहनोसदी है, कई बार एक्सस मात्रा में लेने से या सोधना करने के कारण कुछला के साइड इफेक्ट जो होते हैं, उसको नुकलाइज करने के कारिया इराइथरीन करता है, इसके अलावा इसमें लैसीथिन, इराइथर इत्यादी पाया जाते हैं, यह प्लांट विभिन प्रकार के जो प्वाइजन होते हैं, चाहे वो स्कॉर्पियन बाइट से हो, चाहे सिनेक बाइट से हो, उन सब का भी एंटिडॉट का कारे करता है, चाहे कुत्ते के काटने से रेवीज हो, उनका जो प्वाइजन है, उसक चाल का आप अगर decoction बनाएंगे तो वो बुखार के लिए नीद ना आ रही हो तो नीद को लाने के लिए anxiety और depression को कम करने के लिए inflammation को कम करने के लिए इस्तमाल में आता है इसके जो पत्र होते हैं वो diuretic nature होता है और अगर आवला के पत्र के साथ मिला कर स्वरस बना कर पिया जाए तो लग्जिटिव का भी कारे करता है इसके पत्र गलेक्टो गौग होते हैं दुखद वर्धन का कारे करते हैं मनुश्यों में भी और पसुओं में भी पसुओं में दुखद वर्धन के लिए चारे के लिए इनके पत्रों को काट कर भूसे में मिला के खिलाना चाहिए कई बार क्या होता है वाजी करण के लिए इसके चून का इस्तमाल भी करते हैं इसके चून को सहद में मिला कर लेने से पुरुस्त बलवर्दक हो जाते हैं कामला के लिए कामला जिसको आप जॉनरिस कहते हैं उसके निराकरण के लिए इसकी छाल का महिन चोन हमें चावल के धोवन के साथ पीना चाहिए अगर दंत सूल के समस्या हो दातों में दर्द हो रहा हो तो इसके छाल का डिकोक्शन बना कर उससे कुला करना चाहिए और अगर कानों में दर्द हो रहा हो तो इसके पत्र का रस निकाल कर दो से तीन बोदें कानों में जिन में दो से तीन भाड डालनी चाहिए कई बार क्या होता है कि खीट नासक या किसी जहरी लेजीव जन्तू के काटने से गांट जैसा बन जाता है उसके निवारन के लिए इसके पत्ते को गर्म करके बांध देना चाहिए धीरे धीरे गांट बैठ जाती है साथियों यह एंटी अस्थेमेटिक और एंटी एपिलेप्टिक का कारिय भी करता है हमारे बोड़ी के होर्मोन्स को रेगुलेट करता है और यह अपनी अक्टिविटी सो करता है कई बार क्या होता है पोस्ट मिनोपॉजल कंडिसंस में बोड़ी में केल्सियम का लेवन बहुत जादा डाउन हो जाता है जिससे ऑस्टियोप्रोसिस की समस्य हो जाती है उसके निराकरन के लिए यह बोड़ी में केल्सियम के लेवल को मैंटेन रखने वाला और होर्मोन को regulate करने वाला होता है इसकी anti-osteoporotic activity भी होती है यह हिर्दे को मजबूती देने वाला और पित का समन करने वाला होता है यह कफ वात सामक और पित हर है इसका आप अगर आँखों में समश्या हो तो इसकी चाल से काजल तयार कर सकते हैं और काजल को आँखों के विकार के लिए भी इस्तमाल कर सकते हैं पेट के विबिन प्रकार के वम्स हों उसमें भी इसका उप्योग किया जाता है एर लेरिंग के मादियम से और सीड के मादियम से इसका propagation हम कर सकते हैं बहुत अच्छा यह plant है इसको इसकी antidote properties poison के against बहुत उप्योगी है यह जानकारी आप अपने मित्रों के साथ सांजा कीजिए ताकि इसके बहु मुल्ले उप्योगों को हम जान सकें और अपने जयनिक जीवन में उतार सकें आप सभी का धन्यवाद चैनल को like, share, subscribe जरूर करिए आप सभी का प्रणा